Friends, my name is Hemant. आज की जो वीडियो है मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो है उनके लिए जो गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है। तो आज मैं आपको बताऊंगा NRA kya hai, CET क्या है, ये कैसे वर्क करेगी, इसके बारे में डिटेल में बताऊंगा। तो शुरू करते हैं। For government exam one agency one exam, NRA, ठीक है। NRA की जो फुल फॉर्म है NATIONAL RECRUITMENT AGENCY, इसको जो है गवर्नमेंट ने, कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है, ठीक है। तो इसके अंडर क्या होगा, ये कैसे वर्क करेगी, शुरू करते हैं। वर्क ऑफ NRA, ठीक है। ये क्या कराएगी, CET करवाएगी, जिसकी फुल फॉर्म है common eligibility test. तो ये क्या है, इसे बताने के लिए इससे पहले मैं आपको कुछ बताऊंगा। जैसे आपने अभी तक एग्जाम दिए होंगे, जैसे ssc के, cgl, chsl, mts, steno, group D, C, D, JST, railway के या ibps के। तो अभी तक क्या होता आया है कि इनके सारे एग्जाम के जो प्री होते हैं, जिसे आप टायर 1 भी बोलते हैं, वो एग्ज़ाम अलग-अलग होते थे। तो अब क्या आ गया है, CET के आने से क्या हो गया है, जो वो सारे एग्ज़ाम का प्री होता था या स्क्रीनिंग कह सकते हैं, वो टेस्ट अलग-अलग होता था, वो अब क्या होगा, वो अब क्या होगा, एक ही एग्ज़ाम होगा CET के अंदर। तो इसके होने का फ़ायदा गवर्नमेंट ने ये बताया है कि आपकी मनी बचेगी अलग-अलग फॉर्म भरने में और आपका समय बचेगा, ठीक है। तो ये CET जो है ये किस पोस्ट के लिए, ये यूपीएससी के लिए है या किसके लिए है, वो सारी जो पोस्टें आएंगी इसमें यूपीएससी नहीं आएगा। इसमें जो पोस्टें आएंगी non gazetted post in the central government, जैसे ssc में cgl, chsl, MTA, MTS, steno, group C, D, GST, और रेलवे के जो सारे एग्जाम होते हैं ntpc, एएलपी और ibps के जो एग्जाम होते हैं क्लर्क, पीओ, ठीक है। तो ये कैसे वर्क करेगा ये बताता हूँ मैं आपको, ठीक है। जो इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं CET के, ठीक है। कैबिनेट ने जो अप्रूवल दिया है ये 15-17 करोड़ में दिए, ठीक है। अब CET होगा कैसे, इसके क्या अटेम्प्ट्स हैं, जैसे आपको पता होगा यूपीएससी में एक फिक्स्ड अटेम्प्ट्स होते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या किया गया है, अनलिमिटेड अटेम्प्ट्स हैं। अनलिमिटेड अटेम्प्ट्स का मतलब आपकी कोई एज लिमिट होगी वहाँ तक ये अनलिमिटेड अटेम्प्ट्स हैं। और ये एग्ज़ाम जो होगा एक साल में जो होगा दो बार होगा, ठीक है। 1 ईयर में ये आपका दो बार होगा, ठीक है। आपका इसकी वैलिडिटी क्या है, अगर आप इसके इस एग्ज़ाम को क्लियर कर लेते हैं CET को, तो इसकी जो वैलिडिटी है वो 3 साल की है, यानी कि 3 साल में कोई भी गवर्नमेंट के जो भी एग्ज़ाम आते हैं, आपने ये अगर ये क्लियर किया है तो आप सीधे उनका मेंस या टायर 2 टायर 3 एग्ज़ाम दे सकते हैं, ठीक है। और ये क्या होगा, ये 12 डिफरेंट लैंग्वेज में होगा और आगे गवर्नमेंट ने कहा है कि इसमें और भी लैंग्वेज ऐड की जाएंगी, ठीक है। और कई बच्चों का क्वेश्चन ये है कि ये 10th लेवल, 12th लेवल और ग्रेजुएशन के लिए कैसे होगा, तो इसमें बोला गया है कि ये तीनों जो 10th, 12th और ग्रेजुएट लेवल के एग्जाम है उनके लिए सेपरेट CET कंडक्ट कराएंगे, ठीक है। और इसका एक फ़ायदा और बताया गया है कि जो सारे इंडिया में सारे डिस्ट्रिक्ट में एक सेंटर इसका होगा ही होगा, जिससे आपको ये दिक्कत नहीं आएगी कि आपका एग्ज़ाम अगर उत्तराखंड में है तो आपको दिल्ली नहीं जाना पड़ेगा। तो ये हर डिस्ट्रिक्ट में इसको कराने की सोचा गया है, ठीक है। तो इसमें आपको समझ में आ गया होगा कि CET क्या है। ये एक ऐसा एलिजिबिलिटी टेस्ट है कि इसके जो सारे सेंटर के Government exam होते हैं उनका जो प्री होता है वो सिर्फ एक ही दिन में होगा और एक ही बार होगा, ठीक है, वो भी साल में दो बार होगा और इसकी वैलिडिटी जो है वो आपकी तीन है। और कई लोगों का क्वेश्चन है कि इसमें ntpc या अभी जो ये रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम बचा वो इसके तहत होंगे या होंगे, अभी इसमें कोई क्लैरिटी नहीं है, अभी कुछ बताया नहीं गया है। और इसका इसके बारे में एक यह है कि इसका सिलेबस क्या होगा, अभी तक इसका कोई भी सिलेबस बताया नहीं गया है। आगे जब भी इसका सिलेबस बताएंगे तो मैं आपको अगले वीडियो में ये बताऊंगा। तो आप समझ चुके होंगे कि ये CET क्या है, NRA क्या है, national recruitment agency जिस जो एक CET exam कराएगी और ये किसके लिए होगा, जो भी सेंटर के एग्ज़ाम्स होते हैं। तो आप समझ गए होंगे। तो आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं, ठीक है। आगे जो भी इसके प्रोज एंड कॉन्स होंगे उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बताऊंगा। तो आपको क्या लगता है कि ये NRA जो आया है या CET जो आया है ये सही है या गलत है, कमेंट करिए। Thank you so much.